Hello people, welcome to my channel. आज मैं आपके सब डाउट्स क्लियर कर दूंगा 3 Cylinder engine के बारे में। ये है Tata Altroz XZ optional N A petrol. तो मैं आपको ये भी रीज़न बताऊंगा कि आपको 4 Cylinder engine क्यों नहीं दिया गया है and 3 cylinder versus 4 cylinder के बारे में डिफरेंसेस भी बताऊंगा। तो गाइस, मैं चाहता हूं कि स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। सिर्फ देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए and please press the bell icon after subscribing. तो अपन चलते हैं। आप देख सकते हैं 3 Cylinder engine है ये, ये देखिए 1 2 3, ये 3 Cylinder engine है, आपको दिख रहा होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसमें 3 Cylinder engine क्यों दिया गया टाटा अल्ट्रोज़ में, 4 Cylinder क्यों नहीं दिया गया। तो आपको जैसे पता ही होगा इसमें सबसे ज़्यादा cabin space आपको मिलता है पूरे सेगमेंट में, हैचबैक के सेगमेंट में। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर आपके टाटा अल्ट्रोज़ में 4 Cylinder engine होता, ये 3 Cylinder है, ओके, तो अगर 4 Cylinder engine होता तो ज़्यादा स्पेस लेता, क्योंकि 3 Cylinder engine कम स्पेस लेता है, छोटा इंजन रहता है, तो आपको cabin space ज़्यादा प्रोवाइड करने में कोई दिक्कत नहीं जाती। जो कार मैन्युफैक्चरर्स हैं वो ज़्यादा cabin space प्रोवाइड कर सकते हैं 3 Cylinder engine में। तो अब मैं आपको सेकंड रीज़न बताता हूँ इसमें 3 Cylinder engine क्यों दिया गया है। तो जैसे कि आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादा कर्व वेट है इसका, सबसे भारी कार है ये, 5 स्टार रेटिंग वाली कार है ये टाटा अल्ट्रोज़। तो आपको पता ही होगा इसका 1050 केजी का कर्व वेट है ये पेट्रोल का। डीजल का तो 1150 है, I think 1150 KGs है, 100 केजी और ज़्यादा है इससे। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ इसमें 3 Cylinder engine इसलिए दिया गया है क्योंकि ये ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट है, ओके। 3 Cylinder engine ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट है, ओके। तो अगर इसमें अगर आपको 4 Cylinder मिल जाता इस कर्व वेट में, अ, 1050 केजीज में आपको अगर 4 Cylinder engine दिया जाता तो आपको इतना अच्छा माइलेज नहीं देती है टाटा अल्ट्रोज़ जितना अच्छा आपको माइलेज मिलता है अभी। आपको पता ही होगा जो पुरानी i20 second generation E light version, उसका भी 1020 केजीज का, अ, कर्व वेट था। अभी वाली में तो, अ, 120 केजीज कम कर दी गई है, जो अभी 2021 की आई ट्वेंटी आई है ना, उसमें कर्व वेट कम कर दी गई है क्योंकि आपको पावर अच्छा मिले, ओके। आपको पता ही होगा कि पुरानी आई ट्वेंटी को सब बोलते हैं अंडर पावर्ड है, तो वो अंडर पावर्ड नहीं थी एक्चुअली, उसका कर्व वेट काफ़ी अच्छा था और मतलब वो भी सेफ थी कार, मतलब इतनी सेफ तो नहीं जितनी टाटा अल्ट्रोज़ है, क्योंकि ये तो सबसे बेस्ट है अभी पूरे सेगमेंट में 5 स्टार रेटिंग के साथ। तो अगर आप बात करते हैं, अ, अभी वाली आई ट्वेंटी की, तो उसमें 4 Cylinder engine दिया गया है बट उसमें, अ, वेट कम कर दिया कार का। तो पुरानी आई ट्वेंटी ज़्यादा अच्छी है इस मामले में। वो अंडर पावर इसलिए है क्योंकि 4 Cylinder engine के साथ हैवी कर्व वेट वाली कार है। आपको पता ही होगा बलेनो में भी 4 Cylinder आता है, स्विफ्ट में भी 4 Cylinder engine आता है, तो वो दोनों का कर्व वेट 875 केजीज टू 900 केजीज का है। तो आप समझ सकते हैं इस बात को, क्योंकि वो ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट रहेगी एंड लैग फ्री रहेगी इंजन परफॉर्मेंस में। वो 4 Cylinder engine है बट आपको सेफ्टी बिल्कुल भी नहीं मिलती एंड जो स्टेबिलिटी वो अच्छी नहीं मिलती। स्विफ्ट में देख लेंगे आप, बलेनो में देख लेंगे, हाई स्पीड स्टेबिलिटी ये जो पुरानी आई ट्वेंटी है एंड ये जो अल्ट्रोज़ है इसकी जैसी आपको हाई स्पीड स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी, क्योंकि भारी कार है वो दब के चलेगी, जो हल्की कार है वो आपको हाई स्पीड में दिक्कत करेगी। तो इसीलिए अभी जो न्यू आई ट्वेंटी आई है उसमें 4 Cylinder दिया गया है बट उसका जो कर्व वेट है उसको 120 केजीज, 100 केजीज से 120 केजीज तक कम कर दिया गया है। तो वो, अ, I don't think कि अगर आपको पावर के लिए आपको अपनी सेफ्टी वो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े तो कोई मतलब नहीं है। तो ये 3 Cylinder engine है, ये ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट रहता है, थोड़ा सा नॉइस करता है बिकॉज ये 3 Cylinder engine है। 3 Cylinder को ज़्यादा काम करना पड़ता है 4 Cylinder के कंपैरिजन में, क्योंकि ये 3 Cylinder engine 4 स्ट्रोक्स के अगेंस्ट में काम करता है। इनटेक हो गया, कंप्रेशन हो गया, पावर हो गया, एग्जॉस्ट हो गया। 4 Cylinder पूरा इक्वली काम करता है बिकॉज आपको चारों में 4 Cylinder मिल रहा है तो एक एक अपने में काम करता है, बट इसको थोड़ा ज़्यादा वर्क करना पड़ता है। So guys, I want to tell you one more point about this 3 cylinder versus 4 cylinder engine. जो 3 Cylinder engine है वो 120 डिग्रीज के बाद पावर आपको जनरेट करके देता है, बट जो 4 Cylinder engine है वो 90 डिग्रीज के बाद आपको पावर जनरेट करके देता है। तो गाइस तभी आपको इसमें 3 Cylinder engine दिया गया है, क्योंकि आपको पता है कि फ्यूल एफिशिएंट है एंड सबसे अफोर्डेबल हैच है। आपको पता ही होगा कि 3 Cylinder कम एक्सपेंसिव है as compare to 4 cylinder. 4 cylinder engine आपको ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है क्योंकि उसका साइज़ भी बड़ा रहता है और cabin space आपको कम मिलेगा, उसमें रिफाइनमेंट ज़्यादा मिलेगा, लैग फ्री इंजन रहेगा। बट अगर आपका कर्ब वेट इतना है और, और आपको 4 Cylinder engine मिल रहा है तो माइलेज भी नहीं मिलेगा, लैग फ्री इंजन रहेगा, बट आपको अंडर पावर लगी हो गाड़ी एंड वो एक्सपेंसिव भी रहती है। आपको जैसे पता है new i20 कितनी एक्सपेंसिव है as compare to this Tata altroz petrol. तो आपको उसमें पता है कि पुरानी जो i20 है और जो अभी नई वाली i20 है, जो पुरानी i20 थी उससे 100 केजीज कम कर दिया गया है अभी न्यू वाली i20 में। तो आ, क्या बोलते हैं, मतलब आपको परफॉर्मेंस ठीक मिलेगी, बट क्या मतलब कॉम्प्रोमाइज़ करना जो आपकी स्टेबिलिटी है कार की। तो गाइस ये ना सोचे कि इसमें 3 Cylinder engine क्यों दिया गया है, 4 Cylinder क्यों नहीं दिया गया। अगर आपको 4 Cylinder इसमें दिया जाता है इस कर्ब वेट में, 5 स्टार रेटेड कार में, तो आपको माइलेज बिल्कुल कम मिलता। ओके, आप बोल रहे हो कि इसमें लैग है, लैग नहीं है, ECU अपडेट करा लीजिएगा अपने कार का AL04 में, लैग फ्री हो जाएगी कार। एंड या अंडर पावर्ड बोलते थे, अंडर पावर्ड भी नहीं है, 12.7 सेकंड में 0 टू 100 पहुंच जाती है after AL04 update. And आपको लैग फ्री रहे मिलेगी ये कार। थोड़ा सा नॉइस, मतलब थोड़ी सी आवाज़ करता है इंजन बिकॉज 3 Cylinder है, आप सबको बता ही चुका हूँ मैं इसका रीज़न। पोलो भी 3 Cylinder में आती है एंड अगर आप टर्बो पेट्रोल में जाएंगे इसके 3 Cylinder टर्बो पेट्रोल में, तो आपको कोई पावर में तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। तो ये NA पेट्रोल है। तो गाइस यही था वीडियो, मैं आपको यही बताना चाहता था कि लोग जो कहते थे 3 Cylinder इसमें क्यों दिया गया, तो अगर आपको इसमें 4 Cylinder दे दिया जाता तो आपको माइलेज अच्छा नहीं मिलता। कर्ब वेट के कारण 5 स्टार रेटिंग वाली कार है ये, आपको जैसे कि मैंने बता चुका एक एग्जांपल i20 का लेके, तो आपको इसमें माइलेज अच्छा नहीं मिलता, नो डाउट कि आपको लैग नहीं मिलता इंजन में एंड नॉइज़ नहीं मिलता, बट आपको ये जो अफोर्डेबल हैचबैक वाली लिस्ट में कार है, ये सबसे अफोर्डेबल एंड बेस्ट हैचबैक है जो सब फीचर्स आपको प्रोवाइड करती है, ये उस लिस्ट से हट जाती है। Okay, so guys that's it. I hope you all are agree with me. So please do subscribe my channel and support my channel by subscribing my channel, and please uh, after subscribing please press the bell icon. Thank you so much guys. Now let's achieve 1K subscribers fast. So please subscribe करिएगा। Tata bye bye.